हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Rsguru Academy पर। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम करेंगे भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। तो हमारा क्वेश्चन नंबर एक, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? उत्तर है हिकेटियस। क्वेश्चन नंबर दो, जियोग्राफिका के लेखक कौन हैं? उत्तर है इरेटास्नीज। क्वेश्चन नंबर तीन, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? उत्तर है हमारा आठ। क्वेश्चन नंबर चार, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? उत्तर है हमारा बृहस्पति। क्वेश्चन नंबर पाँच, में, में दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं कौन कौन से हैं? बुध और शुक्र। बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनका कोई भी उपग्रह नहीं है। क्वेश्चन नंबर छह, सूर्य के इर्द गिर्द एक परिक्रमा में कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? नेपच्यून। नेपच्यून सूर्य के परिक्रमा करने में सबसे अधिक समय लेता है। क्वेश्चन नंबर सात, सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह छोटे खगोलीय पिंड हैं में किन दो ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के मध्य। क्वेश्चन नंबर आठ, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम है शुक्र। शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन भी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ, तारों की मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई कौन सी है? प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष के द्वारा तारों के मध्य की दूरी ज्ञात की जाती है और पृथ्वी से सूर्य के बीच की जो दूरी है उसको भी प्रकाश वर्ष के द्वारा ही मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस, सबसे भारी ग्रह कौन सा है? इसका उत्तर भी बृहस्पति। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने अंश झुकी है? इसका उत्तर है तेईस सही एक बटा दो डिग्री, मतलब साढ़े तेईस डिग्री। क्वेश्चन नंबर बारह, कौन सा ग्रह सूर्य से सर्वाधिक दूर है? नेपच्यून। क्वेश्चन नंबर तेरह, सूर्य अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमता है? उत्तर है पूरब से पश्चिम। क्वेश्चन नंबर चौदह, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? चंद्रमा पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? उत्तर है बुध। क्वेश्चन नंबर सोलह, किसे सौरमंडल का जन्मदाता कहा जाता है? उत्तर है सूर्य को। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? उत्तर है शुक्र। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं? उत्तर है सप्तऋषि। सप्तऋषि तारामंडल के जो तारे हैं वो ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, शनि को सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? इसका उत्तर है साढ़े उनतीस वर्ष।
क्वेश्चन नंबर बीस, यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में कितना समय लेता है? इसका उत्तर है चौरासी वर्ष। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पृथ्वी परिभ्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? इसका उत्तर है उनतालीस किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर बाईस, तारे का रंग किसका सूचक है? इसका उत्तर है उसके ताप का। क्वेश्चन नंबर तेईस, कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? इसका उत्तर है नेपच्यून। क्वेश्चन नंबर चौबीस, हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? इसका उत्तर है 25 करोड़ वर्ष। क्वेश्चन नंबर पाँच, पच्चीस, ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वाधिक मान्य सिद्धांत कौन सा है? इसका उत्तर है बिग बैंग सिद्धांत। तो स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। और अगर आपको हिंदी, जी के, रीजनिंग, ज्योग्राफी किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसे हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम आपकी प्रॉब्लम को अगली वीडियो में सोल्व करेंगे। धन्यवाद।